आपके दिमाग में यह बात तो आया ही होगा कि महादेव ने बाग की खाल को अपना आसन क्यों बनाया। जब भगवान विश्णु ने हिरन्या कश्षिप का वध करने के लिए नरसिंह अवतार धारन किया था, तब वे आधे नर और आधे सिंह के रूप में थे। जब नरसिंह अवतार का लक्ष पूर्ण हुआ, तब उस प्रसंग को सदैव के लिए अमर कर देने है तू। भगवान विश्णु के सुझाव पर महादेव ने नरसिंह के चोले को धारन कर लिया। केवल आसन नहीं बनाया बल्कि अपने शरीर पर वस्त्र के समान धारन किया हुआ